मधुपूर में कोविड वैक्षिनेशन को लेकर स्वास्त विभाग समेत सभी विभाग के पदाधिकारी एवं कर्मी जोर शोर से लगे हुए हैं हर हाल में कोविड नाइंटीन जैसे वैश्विक महामारी से भारत को मुक्त कराये जाने की कोशिश जारी है इसी कड़ी में मधुपूर अनुमंडली अस्पताल समेत अन्य टीका करण केंदरों में लोगों की भीड वैक्षिन लेने के लिए जुट रही है वैक्षिनेशन केंदरों में सरकार द्वारा लगतार टीका करण अभ्यान चलाये जा रहा है कोई भी वेक्ति वेक्षिनेशन से वंचित ना रहे इसका ध्यान स्वास्थ विभाग, सिक्छा विभाग, राजश्व विभाग, खाद्य आपूर्ती विभाग समेत सभी विभाग टीम वर्क में काम कर रही है देवहर डेसी मंजुनात भजंतरी के निर्देश पर मधुपूर S.D.O. शौरप कुमार भुवानिया, विडियो राजव कुमार सींग, सीयो परमेश्वर कुसवाहा, बीयो बीन सींग, अनुमंदली अस्पताल उपाधिक छट, डाक्टर मुहम्मद साहित के नेत्रितों में टीका करण अभ्यान तेज गती से चल रहा है। अनुमंदली अस्पताल से मिली जानकारी के अनुसार, कूल 14,068 लोगों को अब तक COVID-19 का टीका लगाय जा चुका है। यहां कड़ा 25 जन्वरी से 24 नौंबर 2021 यानि आज तक की है। इनमें COVID का पहला और दूसरा डोज दोनो सामील